हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
धनुष बाण शिवसेना का है और रहेगा। उद्धव ठाकरे। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे इस्तीफा देने के बाद पहली बार शुक्रवार को जनता के सामने आए। उन्होंने ये साफ कर दिया कि कोई भी धनुष-बाण के चिन्ह को शिवसेना से नहीं ले सकता। खास बात है कि राज्य में सत्ता परिवर्तन के बाद अटकलें लगाई जाने लगी थी कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे गुट शिवसेना के चुनाव चिन्ह पर दावा कर सकते हैं। वहीं बगावत के समय गुवाहाटी में ठहरे विधायकों ने बाला साहब के नाम से नई पार्टी बनाने की भी बात कही थी। शुक्रवार को ठाकरे ने पार्टी के नेताओं को साथ देने के लिए धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा कि ये पहली बार नहीं है जब पार्टी ने इस तरह की बगावत का सामना किया है। ठाकरे ने कहा कि विधायक आते और जाते हैं, लेकिन पार्टी का वजूद खत्म नहीं होता। उन्होंने स्पष्ट कर दिया है, धनुष-बाण के चिन्ह को लेकर कोई संदेह नहीं है, ये शिवसेना का है और हमेशा रहेगा। हालांकि इस पर फैसला भारत निर्वाचन आयोग लेगा। फिलहाल ये मामला आयोग के सामने नहीं पहुंचा है। विधायकों के बाद ठाणे और नवी मुंबई से पार्षदों के पक्ष बदलने की खबर आई थी। दोनों क्षेत्रों में बड़ी संख्या में पार्षदों ने सीएम शिंदे के लिए समर्थन जताया था। इस पर ठाकरे ने कहा, जो पार्षद एकनाथ शिंदे के साथ हैं वे उनके साथ जुड़े रहें। जो लोग शिवसेना की मदद से बड़े बने हैं वे छोड़कर चले गए, लेकिन जिन लोगों ने शिवसेना को बड़ा बनाया वो अभी भी साथ हैं। JagrukTV के लिए मुंबई से खास रिपोर्ट।